ये रेसिपी बना रही हूँ मैं नए आलू की मसाला डालकर भुनी हुई सब्ज़ी की। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत जल्दी बन भी जाती है। इसे पराठे के साथ या कहीं सफ़र पे जा रहे हैं तो पूड़ी के साथ भी इस सब्ज़ी को आप रख सकते हैं। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार की लगती है। तो नए aalu ki sabji मैं आपको बना करके दिखा रही हूँ। तो नए आलू को छीलना बहुत ही आसान होता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस ऊपर से थोड़ा-थोड़ा इसका छिलका हटा लेना है और इस तरह से इसके लंबे-लंबे पीस कर लूँगी। उसके बाद इसे छोटे-छोटे पीस में काट लूँगी कुछ इस तरह से। ये देखिए इस तरह से मैं काट लेती हूँ और सभी को मैंने काट लिया है। उसके बाद मैं इसे धो लूँगी। धोने के बाद इसको एक जाली में रखकर इसका पानी छान लूँगी। अब कढ़ाई में तेल को थोड़ा सा ज़्यादा डालूंगी और तेल गर्म हो जाएगा। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच पंचफोड़न। उसके बाद डाल दूंगी इसमें कटे हुए आलू को और आलू को डालकर पाँच से छः मिनट तक अच्छे से फ्राई करूंगी ताकि आलू जो है वो थोड़े अच्छे से फ्राई हो जाए और थोड़ा-थोड़ा लाल दिखे। उसके बाद इसमें डालूंगी नमक और हल्दी पाउडर और इसे चला लूँगी। और आलू का जो पानी था वो भी अच्छे से तेल में जो है ड्राई हो चुका था। उसके बाद ही मैंने इसमें नमक और ये हल्दी डाला है। अब मैं इसमें डालूंगी आधी चमची लाल मिर्च पाउडर, ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, और सभी को मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी पीसे हुए मसाले को, जिसमें मैंने अदरक, लहसुन, मिर्च, गोलकी और ज़ीरा का पेस्ट लिया है। तो इसे डाल देती हूँ दो चम्मच और चला लूँगी। और दो तीन मिनट इसे हाई फ्लेम पे मैं भून लूँगी मसालों के साथ। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। पानी डालकर इसे ढक कर पकाऊंगी पाँच से छः मिनट मीडियम फ्लेम पे। और आधा तो ये पहले भी पक चुका है, आधा ये ढक्कन लगाकर मैं पका लूँगी। तो पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। मीडियम फ्लेम पे इसे मैंने छोड़ दिया था पकने के लिए। तो ये देखिए आलू जो है वो बहुत ही अच्छे से पक चुका है। और अब मैं आलू को हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट और अच्छे से भून लूँगी, क्योंकि ये मैं भुना हुआ मसाला वाला आलू बना रही हूँ, तो इसे और भी भूनना अभी बाकी है। तो ये देखिए आलू जो है वो बहुत ही अच्छे से पक चुका है और थोड़ा-थोड़ा मसाला जो अभी गीला दिख रहा है वो अभी और भी ड्राई हो जाएगा। दो तीन मिनट जब मैं इसे हाई फ्लेम पे और पकाऊंगी तब, तब जा कर के aalukisabji बन कर के तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने इसे बहुत ही अच्छे से भून लिया है, मसाले जो है आलू में चिपक गए हैं। उसके बाद मैंने इसमें ढेर सारा धनिया का पत्ता डाल दिया है और बहुत ही मज़ेदार की आलू मसाले वाली भुनी हुई सब्जी बन करके तैयार है। तो ये देखिए कितनी जल्दी और कितनी आसान तरीके से आलू की मसाले वाली भुनी सब्जी बन करके तैयार हो गई है। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। पूड़ी के साथ, पराठों के साथ बहुत ही मज़ेदार की ये सब्जी लगती है। दाल चावल में भी आप इसे खा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।